महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। 2024 में ज्येष्ठ महीने में अर्थात अभी जो जून का महीना चल रहा है, आप सभी को प्रदोष का व्रत कितनी तारीख को धारण करना है, पूजा का शुभ मुहूर्त इस वीडियो में जानेंगे, तो अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। आप सभी जानते होंगे यह व्रत कलयुग में धन संपदा पुत्र पौत्र का वरदान देकर रोग कर्ज और सब तरह की परेशानियों को दूर करने वाला होता है। आप सभी को बतलाते हुए चलो कि ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की यह त्रयोदशी तिथि इस बार विशेष दुर्लभ संयोगों के साथ हो रही है, जो कि अपने आप में अद्भुत है। महादेव के निमित्त यह व्रत अपने आप में परम सुख प्रदान करने वाला माना जाता है। इस दिन बेलपत्र वृक्ष की पूजा करना और विशेष तौर पर नंदी महाराज की सेवा करना, महादेव की विशेष पूजा अर्चना प्रदोष काल जो कि पूजा का शुभ समय जाना जाता है, उस समय भाग्य की रेखाओं को प्रबल करने वाला होता है। ब्रह्म मुहूर्त में अपने दिन की शुरुआत करें। नमः शिवाय और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जैसे महामंत्रों का ध्यान स्मरण करते हुए स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर सुबह के समय व्रत का संकल्प ले और साधारण सरल सी पूजा घर के मंदिर में और महादेव के मंदिर में करें। परंतु इस व्रत की पूजा प्रदोष काल में अर्थात साँझ के समय की जाती है, जो कि अपने आप में अद्भुत समय होता है। इस समय ही व्रत की कथा सुनी जाती है और महादेव का एक भव्य सुंदर स्वरूप में भक्त अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार पूजन करते हैं। बिन मांगे जो है जीवन की कामना सिद्ध हो जाती है। इस वर्ष 2024 में पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि 4 जून 2024 को प्रातःकाल बारह बजकर अठारह मिनट से शुरू होगी। इसका समापन 4 जून 2024 की रात को दस बजकर एक मिनट के आसपास हो जाएगा। उदया तिथि और व्रत करने के नियम के अनुसार इस वर्ष 2024 में मंगलवार 4 जून के दिन ही इस व्रत को धारण किया जाएगा। शास्त्रों में कहा जाता है जब प्रदोष काल में अर्थात शाम के समय में त्रयोदशी तिथि व्याप्त हो, उसी दिन जो है आप सभी को व्रत को धारण करना चाहिए। तो 4 जून के दिन त्रयोदशी तिथि शाम को व्याप्त हो रही है, अर्थात प्रदोष काल में पूर्ण रूप से है, इसलिए जो है 4 जून को ही यह व्रत करना सर्वश्रेष्ठ रहा कहेगा। इसके साथ इस दिन मंगलवार हो रहा है तो यह हनुमान जी का भी बहुत शुभ दिन हो गया है। देखिए जी, हनुमान जी महाराज कलयुग में चमत्कारी देवता है और साथ के साथ महादेव के ही ग्यारहवें रुद्र अवतार हैं। ऐसे में यह भाग्य की रेखाओं को बहुत अच्छा प्रबल करने का दिन है। इस दिन को आपको छोड़ना नहीं है। इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त अर्थात प्रदोष काल का श्रेष्ठ समय होगा सात बजकर सोलह मिनट से रात्रि नौ बजकर अठारह मिनट के आसपास। यह कुल अवधि 2 घंटे 1 मिनट के आसपास हो रही है। आप सभी इस समय पूजा आराधना, अपने लिए विशेष नियम, ध्यान और महादेव को प्रसन्न करने के लिए कोई ना कोई श्रेष्ठ कार्य जरूर से कीजिएगा। आप देखेंगे आप साधारण सरल तरीके से भी प्रदोष के दिन महादेव की पूजा कर रहे हैं तो जीवन में खुशियाँ आ रही हैं। उपाय के स्वरूप में आप सभी को घर के दरवाजे पर महादेव आएंगे इस स्वरूप में विशेष दीपदान करना है। 108 की संख्या में आप शिवलिंग पर लाल मसूर की दाल, जो कि मंगल ग्रह से संबंध रखती है, वह समर्पित करनी चाहिए। साथ के साथ आप सभी को इस दिन लाल चंदन से महादेव का श्रृंगार करना चाहिए। लाल वस्त्र धारण कर कर आप अपने भाग्य की रेखाओं को निश्चित प्रबल कर सकते हैं। इसी तरह की विशेष जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव।